हेलो साथियों, मैं मीनाक्षी शुक्ला आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस online platform one day exam study में। साथियों, जैसा कि आपको पता है कि प्रत्येक दिन आपकी हिंदी की एसटी होती है और इसी श्रृंखला में आज फिर से हम आपके सामने हिंदी की एक सुपर एसटी को लेके आए हैं। साथियों, हमने आपकी इतनी प्रैक्टिस करवा दी है कि अगर अब आप प्रतिदिन प्रतिदिन एसटी को देते रहे तो आपका उसी से ही पेपर फंस जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की टेस्ट सीरीज। आज की टेस्ट सीरीज का पहला प्रश्न है, दिवसावसान का समय था। देखना क्या लिखा है, दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है वह संध्या सुंदरी परी सी, धीरे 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 धीरे। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? पहला उपमा, दूसरा रूपक, तीसरा मानवीकरण या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों पहला आप देखिए कि क्या लिखा है, उतर रही है वह संध्या सुंदरी परी सी, यानी संध्या को किसके समान बता दिया गया है? सुंदरी के समान बता दिया गया है, संध्या सुंदरी परी सी। तो साथियों एक तो उसमें सासी से सासी से समाया और सासी से सम के आने की वजह से इसमें क्या हो गया, उपमा हो गया। बात समझना, क्या हो गया, उपमा हो गया। ठीक है, अगला क्या कहा गया है, जो संध्या है वो क्या है? संध्या तो संध्या कोई स्त्री तो नहीं है, लेकिन उसकी तुलना किससे कर दी गई, संध्या सुंदरी से। संध्या सुंदरी अर्थात जब अमानव की तुलना मानव से कर दी जाए, जब अमानव की तुलना मानव से कर दी जाए तो वहां पर क्या होता है, मानवीकरण होता है। क्योंकि उतरता कौन है, संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे मेघमय आसमान से उतर रही है। उतरता कौन है, जो जीवित होता है। उतरता कौन है, जो जीवित होता है। और यहाँ पर उतर कौन रहा है, संध्या उतर रही है। तो साथियों आप बताइए क्या संध्या उतरेगी? संध्या क्या है, संध्या तो एक दृश्य है, सुबह है शाम है, ये दृश्य है और ये दृश्य तो होते हैं, लेकिन इसमें क्या कर दिया गया, इसमें इसकी मानव के साथ तुलना कर दी गई, जीव के साथ तुलना कर दी गई, तो इसमें क्या हो जाएगा, मानवीकरण होगा। बात समझना, तो इसमें दोनों हो जाएंगे, उपमा और मानवीकरण। अब साथियों आप ये मत सोचना कि तो क्या ये अगर दोनों आए तो कौन सा करेंगे, नहीं, दोनों नहीं आएंगे। और अगर दोनों आ भी गए तो आपको सबसे पहले किसको चुनना है, उपमा को चुनना है। किसको, उपमा को चुनना है। बात समझ में आ गई। तो इस तरह से साथियों हम भी सबसे पहले किसको चुनेंगे, हम भी अपना टिक उपमा को लगाएंगे, लेकिन मानवीकरण भी इसमें सही होगा। अगर उपमा नहीं होता तो मानवीकरण हो जाता। चलिए अगला देखते हैं।
लिखा है मीन का पर्यायवाची शब्द है। क्या लिखा है? मीन का पर्यायवाची शब्द क्या है? ए सिखी, बी शायक, सी मत्स्य, डी विभावरी। साथियों शिखी होता है, सिखी कहते हैं मोर को, सिखी कहते हैं मोर को, और शायक होता है, शायक कहते हैं सर्प को, विभावरी कहते हैं रात को, और मछली को क्या कहेंगे? मत्स्य कहेंगे, मछली को मत्स्य कहेंगे। आगे देखिए अगला प्रश्न है गमन का विलोम। तो गम मतलब क्या होता है साथियों? गमन मतलब होता है जाना। गमन का अर्थ क्या होता है? जाना होता है। अब इसका हमें क्या ढूंढना है? विलोम ढूंढना है, यानी इसका उल्टा देखना है। क्या ढूंढना है? इसका उल्टा देखना है। क्या होगा? जाना, उतरना, चढ़ना या आगमन। तो साथियों गमन का क्या हो जाएगा? आगमन हो जाएगा, क्योंकि गमन हमारा संस्कृत का है तो हमें आंसर भी संस्कृत में ही देना है, गमन का आगमन। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है दिशाएं ही जिनका वस्त्र है। साथियों दिशाओं को क्या कहते हैं? दिशाओं को कहा जाता है दिक, ठीक है, और वस्त्र को कहा जाता है अंबर, ठीक है। दिशाओं को कहते हैं दिक और वस्त्र को कहते हैं अंबर। लिखा है दिशाएं ही जिनका वस्त्र है उन्हें क्या कहेंगे? विश्वंबर, दिगपाल, दिगंबर या पैगंबर। पैगाम देने वाले पैगंबर होते हैं, विश्व के की जो रक्षा करते हैं वो विश्वंबर होते हैं। दिगपाल जिनको दिशाओं पर, जिनका दिशाओं पर पूरा नियंत्रण होता है, जो दिशाओं को पालते हैं उनको दिक्पाल कहते हैं। लेकिन दिशाएं जिनका अंबर होंगी तो क्या हो जाएगा साथियों? दिगंबर हो जाएगा, सी विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है किस छंद में छह चरण होते हैं? किस छंद में छह चरण होते हैं? साथियों बरवै में चार चरण होते हैं, बारह और सात का क्रम होता है। सोरठा दोहे का उल्टा होता है, चार चरण होते हैं, ग्यारह और तेरह का क्रम होता है। चौपाई एक सममात्रिक छंद है, प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं और चार चरण होते हैं। लेकिन छप्पे की बात करें, छप्पे में कितने चरण होते हैं? छह चरण होते हैं। पहले चार चरणों में रोला होता है, पहले चार चरण में रोला होता है और दो चरणों में उल्लाला होता है। क्या होता है? उल्लाला होता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा डी छप्पे। अगला प्रश्न है कितने पाकिस्तान, कितने पाकिस्तान नामक उपन्यास के लेखक राजेंद्र कुमार, कमलेश्वर, सत्यप्रकाश या खुशवंत सिंह? तो साथियों राइट ऑप्शन होगा B Kamleshwar, right option B Kamleshwar. अगला प्रश्न है कौरवी किस बोली को कहते हैं? कौरवी किस बोली को कहते हैं? तो बोलियां कितनी, सॉरी भाषाएं कितनी है? पांच हैं। भाषाएं कितनी हैं? पांच हैं। कौन कौन सी? पश्चिमी हिंदी, इधर देखते हैं कौन कौन सी है। तो साथियों पहले है हमारी पश्चिमी हिंदी।
दूसरी कौन सी है? पूर्वी है, राजस्थानी है, बिहारी है और पहाड़ी है। साथियों, पश्चिमी का कहा जाता है बाम्बू को कब्र। क्या बोलते हैं? बाम्बू को कब्र। कहने का मतलब है बांगरू, बुंदेली, कौरवी, कन्नौजी, ब्रजभाषा। तो कौरवी किसका हिस्सा है साथियों? पश्चिमी हिंदी का है। किसका है? पश्चिमी हिंदी का है। लिखा है कौरवी किस बोली को कहते हैं? और कौरवी को कहा जाता है खड़ी बोली। क्या कहा जाता है? खड़ी बोली कहा जाता है। तो बी विकल्प हमारा सही हो जाएगा। पूर्वी को कहते हैं ए बी सी, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। राजस्थानी को मामा जमे। क्या कहते हैं? मामा जमे। मारवाड़ी क्या कहते हैं? मारवाड़ी, मालवी, जयपुरिया, जयपुरिया और मेवाती। ठीक है, यहाँ पर साथियों बिहारी को कहेंगे भोज, भोजपुरी, मैथिली और मगही। तो भोज मैम हो गया पहाड़ी की, कुमाऊनी, गढ़वाली कह सकते हैं मध्यवर्ती और मध्यवर्ती। और जो हमारा स्टार्टिंग का होता है वो हमारा किसमें आ जाता है? तो साथियों वो आ जाता है हमारी मध्य पहाड़ी का। ठीक है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बी, खड़ी बोली। अगला प्रश्न है, भाषा का लघुत्तम रूप है। भाषा का लघुत्तम रूप कौन सा है? ए व्यक्ति बोली, उपबोली, सहायक बोली या वर्ण। तो साथियों भाषा का लघुत्तम रूप वर्ण होता है। भाषा का लघुत्तम रूप वर्ण होता है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, the modern vernacular literature of Hindustan ग्रंथ का हिंदी अनुवाद किसने किया? लक्ष्मी सागर वासने, किशोरी लाल गुप्त, लक्ष्मी नारायण लाल या राधा चरण गोस्वामी या राधा चरण गोस्वामी। तो साथियों राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, राइट ऑप्शन हो जाएगा किशोरी लाल गुप्त। कौन है? डी किशोरी लाल गुप्त। ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, परमाल रासो काव्य कृति के रचयिता कौन है? अर्थात परमाल रासो के रचनाकार कौन है? साथियों परमाल रासो, देखिए परमाल रासो पहला है भट्ट केदार, दूसरे हैं नल्ल सिंह, तीसरे हैं जगनिक और चौथे हैं शारंगधर। तो साथियों नल्ल सिंह ने क्या लिखा? नल्ल सिंह ने लिखा है विजयपाल रासो। क्या लिखा है? विजयपाल रासो।
सारंगधर ने लिखा है हमीर रासो। सारंगधर को ही जज्जुल कहा जाता है। जगनिक ने लिखा है परमाल रासो। क्या लिखा है? परमाल रासो लिखा है। और साथियों इसी में मिलता है आला खंड। क्या मिलता है? आला खंड इसी में देखने को मिलता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा परमाल रासो के रचनाकार जगनिक है। भट्ट केदार ने कोई भी रासो नहीं लिखा। भट्ट केदार ने कोई भी रासो नहीं लिखा। अगला प्रश्न है, नल दमयंती आख्यान किस ग्रंथ में है? यानी नल और दमयंती के प्रेम का वर्णन किसमें है? सामवेद, महाभारत, हरिवंश या रामायण? तो साथियों किसमें मिलता है? महाभारत में मिलता है। और महाभारत के किस पर्व में इसका वर्णन है? वन पर्व में इसका वर्णन है। जब कौरवों को वन, जब कौरव वन को गए थे और एक ऋषि के आश्रम में ठहरते हैं तो वहीं पर ऋषि ने नल और दमयंती की कथा का बखान करते हैं। तो साथियों नल और दमयंती के प्रेम का वर्णन किसमें है? महाभारत में है। अगला प्रश्न है, उस्मान कृति चित्रावली का नायक कौन है? बहुत बढ़िया प्रश्न है। क्या लिखा है? उस्मान ने क्या लिखा है साथियों? चित्रावली लिखा है। उस्मान ने क्या लिखा? चित्रावली लिखा। और पूछा गया है कि चित्रावली का नायक कौन है? रत्नसेन, मनोहर, सुजान या माधव? <clears throat> जल्दी से बताइए, उस्मान कृति चित्रावली का नायक कौन है? उस्मान कृति चित्रावली का नायक कौन है? रत्नसेन, मनोहर, सुजान या माधव? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, सुजान। राइट ऑप्शन क्या होगा? <clears throat> सही विकल्प हो जाएगा सी, सुजान। अगला प्रश्न है, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? साथियों टोटल रसों की संख्या कितनी है? नौ है। लेकिन भरत मुनि ने सिर्फ कितने रसों के बारे में बताया है? आठ रसों के बारे में बताया है। किस रस के बारे में नहीं बताया है? तो साथियों शांत रस के बारे में नहीं बताया है, इसीलिए शांत रस को नवा रस माना जाता है। कौन सा रस माना जाता है? नवा रस माना जाता है। इसको किसने जोड़ा था? तो साथियों इसको जोड़ा था अभिनंद गुप्त ने। किसने? अभिनंद गुप्त ने। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा आठ। ठीक है, नवा रस कौन सा है? शांत रस है। किसने का क्या कहा गया? नवा रस कहा गया। किसने जोड़ा? अभिनंद गुप्त ने जोड़ा। तो साथियों रसों की संख्या टोटल नौ होती है, लेकिन भरत मुनि के अनुसार आठ है। अगर पूछा जाए रसों का वर्णन किसमें है, तो रसों का वर्णन साथियों नाट्य शास्त्र में है। किसमें है? नाट्य शास्त्र में हमें देखने को मिलता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, यौगिक शब्द कौन सा है? यौगिक क्या पूछा गया है? यौगिक। साथियों यौगिक की बात करें तो योग किसको कहते हैं? योग कब किया जाता है? जब दो शब्दों को जोड़ा होगा। तो दो शब्दों के योग से बना शब्द यौगिक होता है। दो शब्दों के योग से बना शब्द यौगिक होता है। अब देखिए पहला है पंकज। क्या है? पंकज है। तो हमने क्या किया? पंक और जा को जोड़ा, क्या बना? पंकज। और साथियों पंकज किसको कहते हैं? पंकज कहते हैं कमल को। अर्थात इसमें क्या होगा? इसमें हमारा हो जाएगा योग रूढ़। क्या हो जाएगा? योग रूढ़ हो जाएगा। आप देखिए पाठशाला, एक शब्द है पाठ और दूसरा है शाला, दोनों को जोड़ दिया तो क्या बन गया? पाठशाला बन गया। क्या बना? पाठशाला बन गया। अब पाठशाला का कोई अर्थ नहीं होता है। पाठशाला एक ऐसा स्थान है जहां पर हम पढ़ाई लिखाई करते हैं, पढ़ने जाते हैं, उसी को विद्यालय कहा जाता है। साथियों दिन कैसा है? दिन का हम दिन को नहीं अलग अलग कर सकते हैं। जलज मतलब भी कमल होता है, तो यौगिक हमारा क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, पाठशाला। अगला प्रश्न है, दो भिन्न स्रोतों से आए शब्दों के मेल से बना नया शब्द क्या कहलाता है? दो भिन्न स्रोतों से आए शब्द के मेल से बने शब्द को क्या कहते हैं? यानी दो शब्द हैं, उनको हमने जोड़ लिया तो जो नया शब्द बनेगा वो हमारा क्या होगा? समानार्थी, रूढ़, विदेशी या संकर। समानार्थी समान अर्थ देने वाले, और साथियों इन्हों इन्हीं को ही पर्यायवाची कहते हैं। विदेशी, विदेश से आए शब्द विदेशी कहलाते हैं। रूढ़, जिनके टुकड़े ना हो रूढ़ कहलाते हैं। और संकर की बात करें, दो भिन्न भिन्न स्रोतों से बना शब्द संकर कहलाता है। तो साथियों राइट ऑप्शन हो जाएगा डी संकर। तो सही विकल्प क्या हो जाएगा? सही विकल्प हो जाएगा हमारा डी संकर। अगला प्रश्न है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण। अगला प्रश्न है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण, ये कैसे शब्द हैं? विकारी। भाई देखिए संज्ञा में परिवर्तन हो जाता है, कैसा? लड़का संज्ञा है, लड़का से लड़की हो गया, बदल गया। सर्वनाम की ले लो, आप अपने लिए मैं का प्रयोग करते हैं, हम अपने लिए तुम का प्रयोग करते हैं, गलत। अपने लिए हम मैं का प्रयोग करेंगे, आपके लिए तुम का प्रयोग करेंगे। क्रिया की बात करें, देखिए क्रिया है जाता, और जाता का क्या हो गया? जाति हो गया। विशेषण क्या है? अच्छा है, और अच्छा से क्या बन गया? अच्छी बन गया। यानी क्या देख रहे हैं कि जो हमारे संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है, विशेषण है, उनमें परिवर्तन हो जाता है। और साथियों जिनमें परिवर्तन हो जाए उनको क्या कहेंगे? उन उनको हम विकारी कहेंगे। क्या कहेंगे? विकारी कहेंगे। तो ये विकल्प हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चाय किस भाषा का शब्द है? ए चीनी, बी जापानी, सी अंग्रेजी, डी फ्रेंच। तो चाय जो है, चाय हमने आपको कहा है, चाय कहाँ से आई? चीन से आई। चाय कहाँ से आई? चीन से आई। तो साथियों चाय कैसा शब्द है? चीनी शब्द है। चाय कैसा शब्द है? चीनी शब्द है। अगला प्रश्न है, अस्पृश्य शब्द को विलोमार्थक बनाने के लिए किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? साथियों स्पृश्य, स्पृश्य किसे कहते हैं? स्पृश्य कहते हैं छूने योग्य। किसके कहेंगे? छूने योग्य।
अब इसका क्या पूछा गया, इसका विलोम पूछा गया, अपोजिट पूछा गया है, तो क्या क्या हो सकता है? देखिए, नी स्पृश, अनुस्पृश, अस्पृश्य या कुस्पृश। तो आपने सुना होगा अस्पृश्य किसे कहते हैं? जो छूने योग्य ना हो उसको साथियों अस्पृश्य कहेंगे, अर्थात हमारा ए विकल्प सही हो जाएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा, अस्पृश्य हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जन शब्द में कृत प्रत्यय के योग से बनने वाला शब्द कौन सा है? जन शब्द है भैया, जन शब्द लगा लिया। अब इसमें क्या पूछा गया है? क्रा नहीं होगा, क्या होगा? ता प्रत्यय के योग से, किसके? ता प्रत्यय के योग से कौन सा शब्द बनेगा? जनक्त, जनता, जनक या जात। तो जन में ता लगा दिया, क्या हो जाएगा? जनता हो जाएगा पहला। अब हो सकता है कभी पूछ दिया जाए जन में अक्ता प्रत्यय के योग से क्या बनेगा, तो साथियों इससे भी क्या बनेगा? जनता ही बनेगा। क्या बनेगा? जनता बनेगा, जनक्त नहीं बनेगा। याद रखना जन में अक्ता प्रत्यय के योग से, क्योंकि अक्ता प्रत्यय संस्कृत का है और इसमें क्या जुड़ता है? ता, ता और तम जुड़ता है, तो जनता हो जाएगा, जनता हो जाएगा और जन तम हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही होगी। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? अब देखिए, अगर यहाँ पर स्त्री होता, क्या होता? स्त्री होता तो साथियों क्या हो जाता? स्त्री होता तो जाति हो जाती, स्त्री का नाम होता व्यक्ति हो जाता। ठीक है, तो बना क्या है? स्त्री, यानी स्त्री शब्द में त्वा प्रत्यय जोड़ दिया गया। तो साथियों जब जातिवाचक शब्द या व्यक्ति जातिवाचक में या विशेषण में कुछ हमारे प्रत्यय जुड़ जाते हैं तो क्या बन जाता है? भाववाचक संज्ञा बन जाता है। क्या बन जाता है? भाववाचक संज्ञा बन जाता है। इसीलिए सी विकल्प हमारा सही हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा। अगला प्रश्न है, भारतीय शब्द का बहुवचन। अब देखिए क्या लिखा है? भारतीय लिखा है। अब साथियों जब इसका बहुवचन बनाएंगे तो ए ऑप्शन है भारतीयों, बी है भारतीयों, छोटी ई नहीं होगी, सी है भारतीयों, ये नहीं होगा, तो राइट विकल्प हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा भारतीयों। क्या होता है? भारतीयों, ऐसे ही लिखा जाता है भारतीयों, अर्थात हमारा ए विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गरीबों को वस्त्र दो। क्या कहा गया है? कहा गया है गरीबों को वस्त्र दो। अब साथियों जो गरीब हैं उनको क्या देना है? वस्त्र देना है। और देने के योग में क्या होता है? देने के योग में साथियों एक तो इसमें कर्ता, कर्ता ने कर्म को, एक तो इसमें कर्म कारक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा क्या?
दूसरा कहा गया है, गरीबों को वस्त्र दो। गरीबों को क्या दिया जा रहा है? वस्त्र दिया जा रहा है। और दान के योग में क्या होता है? दान के योग में हमेशा चतुर्थी होती है। दान के योग में चतुर्थी होती है। ये साथियों संस्कृत का रूल कहता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए, तो हमारा क्या हो जाएगा? संप्रदान कारक हो जाएगा। और इसमें साथियों कर्म कारक भी होगा, लेकिन सही विकल्प हमें क्या करना है? सी ऑप्शन लगाना है, संप्रदान कारक। क्या करना है? संप्रदान कारक करना है। अगला प्रश्न है, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? क्या कहा गया है? गुणवाचक यानी गुण ढूंढना है। क्या ढूंढना है? गुण या विशेषता ढूंढनी है। गुण या विशेषता ढूंढनी है। अब ढूंढिए, पहला क्या है? चौगुना यानी संख्या है। क्या है? संख्या है। साथियों तीन संख्या है। नया, नया की बात में तो ये तो गुण है। नया, पुराना, काला, नीला, पीला, गोल, चौकोर, तो ये सभी क्या है साथियों? ये सभी के सभी गुण है। तो भी विकल्प हमारा सही हो जाएगा। कुछ कैसा होगा? कुछ अनिश्चित वाचक होगा। क्या होगा? अनिश्चय वाचक होगा। और पूछा गया है गुणवाचक, तो कुछ में या तो ये संख्या होगा, जैसे कहें कुछ आम तो संख्या हो जाएगा, और अगर कहें कुछ आटा कुछ चावल तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर हो जाएगा साथियों परिमाण। ठीक है, तो कुछ से संख्या और परिमाण दोनों बन जाएंगे, लेकिन यहाँ पर सही विकल्प हमारा बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? क्या कहा गया है? उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? ए अपकर्ष, sorry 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 पूछा गया है उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा। यही प्रश्न जूनियर की भर्ती परीक्षा में आया था और यह प्रश्न हमने आपको करवाया था, पहले भी इस प्रश्न को करवाया था। ठीक है, तो पूछा गया उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? ए अपकर्ष, बी अवकर्ष, सी उत्कृष्ट, डी उत्कीर्ण। तो साथियों अगर पूछा जाता विलोम, अगर पूछा जाता विलोम, देखिए वही गलती हम भी करने वाले थे, हमने पूरा प्रश्न नहीं पढ़ा और क्या कह दिया उत्कर्ष का विलोम। बी देख लिया, आगे देखे नहीं विशेषण है कि विलोम है, तो क्या पूछा गया? विशेषण है, तो उत्कर्ष का विलोम क्या, उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? उत्कृष्ट होगा। लेकिन अगर होता उत्कर्ष का, उत्कर्ष का विलोम, तो उत्कर्ष का क्या हो जाता? अपकर्ष हो जाता, उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाता। ठीक है, उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाता। बात समझ में आ गई? तो साथियों यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी विकल्प हो जाएगा उत्कृष्ट। अगला प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, द्वार द्वार भटकना। द्वार द्वार मतलब दरवाजे दरवाजे भटकने में द्विरुक्ति है। द्विरुक्ति समझते? द्वि मतलब द्वि बार, द्वि मतलब द्वि बार, उक्ति मतलब वचन, यानी ये दो बार कहा गया है द्वार द्वार। अब इस द्वार का प्रयोग दो बार क्यों किया गया है? पारस्परिक संबंध बताने के लिए, यानी परस्पर संबंध बताने के लिए नहीं। जब किसी एक शब्द का दो बार प्रयोग हो तो इसका मतलब उसको बहुत ज्यादा उभार कर बताया गया है, उसकी अतिशयता बताई जा रही है। अगर संबंध बताया जाता तो हम कहते चंद्रमुख। क्या कहते हैं? चंद्रमुख। तो यहाँ पर संबंध बता रहे हैं कि चंद्रमा कैसा, मुख जैसे है, मुख कैसा, चंद्रमा से, चंद्र मुख सा, तो चंद्रमा कैसा, मुख सा। समझ में आया? तो यहाँ पर पारस्परिक संबंध हो जाता, लेकिन यहाँ पर कहा, क्या कहा गया है? द्वार द्वार भटकना, दरवाजे दरवाजे पर भटकना। तो साथियों क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, अतिशयता प्रकट करने के अर्थ में, अतिशयता प्रकट करने के अर्थ में। अगला है भेद बताना। भेद तो नहीं बताया गया क्योंकि एक ही आया है। समग्रता प्रकट करने के लिए, समग्रता मतलब समूह में बताने के लिए नहीं, क्या होगा? अतिशयता प्रकट करने के योग में। अगला प्रश्न है, फिर आप भी क्या कहेंगे? क्या कहा गया है? फिर आप भी क्या कहेंगे, अर्थात इसमें क्या करना है? क्रिया विशेषण पहचानना है। तो देखिए सबसे पहले लिखा है आप, तो साथियों आप क्या है? सर्वनाम हो गया। कहेंगे हमारा क्या हो गया? कहेंगे क्रिया हो गई। ठीक है, क्या क्या हो गया? क्या हमारा प्रश्न सूचक शब्द हो गया, जिसको हम कहेंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम। और जो फिर है, फिर हमारा क्या हो गया? फिर हमारा क्रिया विशेषण हो गया। फिर कहोगे, फिर क्या कहोगे, फिर आओगे, फिर जाओगे, तो फिर हमारा क्या है? अव्यय क्रिया विशेषण है। क्या है? क्रिया विशेषण है। और कैसा क्रिया विशेषण है? कैसा क्रिया विशेषण? कालवाचक। फिर आएंगे, फिर मतलब दोबारा आए, यानी क्या हो गया? कालवाचक क्रिया विशेषण में आ जाता है। बात समझ में आ गई। फिर हमारा रीति में भी आ जाएगा और क्रिया में भी, और हमारा कालवाचक में भी आ जाएगा। बात समझ में आ गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, लिखा है ऐ क्या हुआ। अब आपने देखा होगा लोग कहते हैं क्या हो गया, तो साथियों पूछा गया है अव्यय की पहचान करो। तो हमने आपको बताया है अगर किसी शब्द के पीछे ये वाला चिन्ह लगे तो किसको बताता है? मनोसूचक को। किसको बताता है? मनोसूचक को बताता है। और इसी को हम कहते हैं विस्मय सूचक। क्या कहते हैं? विस्मय सूचक कहते हैं। अब हमें बताना है ए क्या हुआ, इस वाक्य में अव्यय की पहचान करना है। किसकी पहचान करना है? अव्यय की पहचान करना है। तो अभी हमने बताया क्या क्या हो गया हमारा प्रश्नवाचक शब्द, ठीक है, क्या हुआ पूरा दिया है तो प्रश्नवाचक शब्द और क्रिया हो गई।
यहाँ पर साथियों हुआ क्या है? क्रिया है, तो जो हमारा ऐ है वो क्या हो जाएगा? वही हमारा अव्यय होगा। ऐ क्या होगा? ऐ हमारा अव्यय हो जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही होगी? बात समझ में आ रही होगी, बहुत अच्छे। चलिए आगे की तरफ बात करते हैं, अगली बात करते हैं, क्या कहा गया है? अगला कहा गया है शाग पात में कौन सा समास है? क्या कहा गया है? शाग पात में कौन सा समास है? चलिए तो हम देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा है। एक तो साथियों लिखा है साग, शाग कहते हैं सब्जी को और पात कहते हैं पत्ते को, ठीक है। अब देखिए एक तो साग है और दूसरा क्या है? पात यानी पत्ते हैं। दोनों के बीच में योजक चिन्ह आया है, दो बराबर के प्रतिद्वंदी हैं तो क्या होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। क्या होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। अब इसमें कौन कौन से ऑप्शन है देख लीजिए। सबसे पहला है अव्यय भाव। अगर अव्यय हो तो अव्यय भाव हो जाएगा, अगर अव्यय हो या उपसर्ग हो, अव्यय हो या उपसर्ग हो तो अव्यय भाव हो जाएगा। अगर साथियों विशेषण विशेष्य हो, क्या हो? विशेषण विशेष्य हो, विशेषण विशेष्य हो तो कर्मधारय हो जाएगा। अगर साथियों संख्या हो तो द्विगु हो जाएगा। और अगर दो बराबर के पद हैं, दो बराबर के पद हैं साथियों तो क्या हो जाएगा? तो हमारा द्वंद्व हो जाएगा। राइट ऑप्शन हो जाएगा डी द्वंद्व। राइट ऑप्शन क्या होगा? डी द्वंद्व। भाई यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रत्येक का सही संधि विच्छेद है। क्या लिखा है? प्रत्येक का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो साथियों देखिए आधा वर्ण है, आधा के बाद यह आया है, तो अगर आधा के बाद यह आए तो हमें इसको किसमें बदलना है? ई में। कैसे? अगर कहीं पर आधा वर्ण आता है, जरूरी नहीं सभी के साथ हो, और अगर इसके बाद यह आए तो ई में बदल दो, इसके बाद वा आए तो ऊ में बदल दो, इसके बाद रा आए तो री में बदल दो, इसके बाद ला आए तो रा में बदल दो, ठीक है। तो कहा गया है प्रत्येक, तो साथियों क्या है? या है, तो हमें या को किसमें बदलना है? ई में बदलना है। तो क्या करो, या ऐसे लिख लो, या को ई में बदल दिया, प्रति हो गया और बचा हुआ एक हो गया। देखिए एक ही मात्रा है तो क्या हो गया? प्रतिधन एक। तो यहाँ पर ऑप्शन चार दिए गए, हम ऑप्शन से भी आपको चेक करवा देते हैं कैसे। लिखा है प्रतिधन एक, यानी ये एक है तो ये दोनों तरफ से ही हो जाएगा। यहाँ पर देखिए विसर्ग है, ये नहीं होगा, प्रतिधन अक नहीं होगा, प्रतिधन एक, प्रतिधन एक तो हो जाएगा लेकिन इस प्रति का अर्थ नहीं होगा, इसीलिए हमारा ए विकल्प राइट हो जाएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कहता है संगम का सही संधि विच्छेद होगा, संगम का सही संधि विच्छेद होगा। तो साथियों अगर ये हमने आपको बताया, अगर कहीं अनुस्वार रखा हो उसका मतलब माँ होता है, उसका मतलब माँ होता है, तो उसको उतार के नीचे ले आओ, माँ में बदल दो, बाकी वैसे ही लिख दो, तो क्या हो जाएगा? शमधन।
क्या हो जाएगा साथियों? राइट ऑप्शन हो जाएगा। देखिए पहला लिखा है समधनगम, तो इसमें माँ कैसा है? बिना हलंत के है, ठीक है, लेकिन हमें माँ कैसा चाहिए? अधूरा चाहिए। माँ आधा होगा तभी दो अनुस्वार में बदला होगा। तो सही विकल्प हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, शम धन गम। क्या हो जाएगा? शम धन गम हो जाएगा, अर्थात बी विकल्प हमारा सही होगा, बी विकल्प सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दुष्चरित्र का सही संधि विच्छेद है। दुष्चरित्र का सही संधि विच्छेद है, तो याद करो, याद करो बेटा क्या बताया था। पहली बात, अगर कहीं पर आधा शाह हो, आधा खा हो, आधा सा हो, तो ये विसर्ग में बदलते हैं कब? जब इस सा के बाद शा या चाचा हो, इस खा के बाद काखा, टाठा और पाफा हो, इस सा के बाद ताथा और सा हो। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे सा है और सा के बाद चा है, शा है, सा के बाद चा है, तो सा किसमें बदल जाएगा? विसर्ग में बदल जाएगा। किसमें बदलेगा? भाई गला बहुत प्रॉब्लम कर रहा है, बिल्कुल आवाज नहीं निकल रही है। तो भाई ये खा किसमें बदल जाएगा? विसर्ग में बदल जाएगा। दा का क्या होगा? दू हो जाएगा, और बचा हुआ ऐसे ही लिख दो, चरित्र हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? दुहु धन चरित्र हो जाएगा। गले में भाई बहुत ज्यादा समस्या है, आवाज बिल्कुल नहीं निकल रही है। क्या हो जाएगा साथियों? दू धन चरित्र हो जाएगा। देखिए दुष्ट धन चरित्र, तो इसमें तो आ हो गया, दू धन चरित्र, यही विकल्प हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि दुष्चर का अर्थ नहीं होगा, चरित्र का भी अर्थ नहीं होगा। दू हमारा उपसर्ग है और चरित्र कहते हैं आचरण को, चरित्र आचरण को कहते हैं। बात समझ में आ रही होगी। चलिए अगला देखते हैं। अगला लिखा है तुम यह काम मत करो। क्या कहा गया है? तुम यह काम मत करो। अगर लिखा होता तुम यह काम करो तो आज्ञा होता, तुम यह काम करो आज्ञा होता। हमने क्या कह दिया? तुम यह काम मत करो, तो साथियों क्या हो जाएगा? निषेध हो जाएगा। अगर कहीं पर मत लगा हो, कहीं पर मत लगा हो, कहीं पर नहीं लगा हो, देखिए कहीं पर क्या लगा है, कहीं पर मत लगा हो, मत करो, मत जाओ, मत मतलब नहीं। अगर कहीं पर लिखा है नहीं तो भी साथियों क्या होगा? नहीं होगा। अगर यहाँ पे लिखा होता कभी नहीं, क्या लिखा होता? कभी नहीं, तो साथियों इसमें भी क्या होता है? इसका मतलब भी नहीं होता। और जहां पर लग गया नहीं तो इसका मतलब निषेध हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा? निषेध हो जाएगा। अगर प्रश्न किया जाता तो प्रश्नवाचक होता, और अगर आश्चर्य प्रकट किया जाता तो विस्मय हो जाता। आश्चर्य प्रकट किया जाता तो विस्मय होता, लेकिन इसका ऑप्शन हो जाएगा बी निषेधात्मक, बी निषेधात्मक। अगला प्रश्न है।
तुम कब आओगे, क्या कहा गया? तुम कब आओगे, तो प्रश्न किया जा रहा है, भाई मेरे कब आओगे, कब दर्शन दोगे। तो पूछा गया है इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें। इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें। ए पूर्ण विराम, बी प्रश्नवाचक, सी उपविराम और डी कोष्टक। तो साथियों अगर आप बताइए, अगर कहीं पर अगर लिखा होता तुम आओगे, क्या लिखा होता? लिखा होता तुम आओगे, बस समझना, लिखा होता तुम आओगे तो हमारा पूर्ण विराम हो जाता। लेकिन लिखा क्या है? तुम कब आओगे, तो प्रश्न किया जा रहा है, इसीलिए क्या हो जाएगा? प्रश्नवाचक चिन्ह हो जाएगा। ठीक है, प्रश्नवाचक चिन्ह हो जाएगा, सही विकल्प हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, सही वर्तनी का चयन करिए। बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए होता क्या है, अब शारीरिक बना किससे है? तो शरीर हमारा मूल शब्द था, इसमें लग गया एक, और इसीलिए हमारे मोस्टली साथी क्या करते हैं, शारीरिक कर देते हैं। क्या करते हैं? शारीरिक कर देते हैं। शारीरिक नहीं होगा, जब शरीर जब एक से मिलेगा कुछ परिवर्तन हो जाएगा, और ये परिवर्तन क्या होगा, सामने बड़ा की मात्रा लग जाएगी, तो शरीर धन एक शारीरिक हो जाएगा। शरीर धन एक क्या होगा? ए ऑप्शन शारीरिक, बी ऑप्शन शारीरिक, सी ऑप्शन शारीरिक या डी ऑप्शन शारीरिक। तो साथियों राइट ऑप्शन हो जाएगा ए शारीरिक। क्या होगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा शारीरिक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? क्या कहा गया है? निम्न में से कौन एक वर्ण संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो साथियों ये वाला छा का और खा के योग से बनता है, ठीक है। ये वाला त्रा ता आधा प्लस रा के योग से बनता है। ये वाला ज्ञा जो है वो साथियों जा और वहां के योग से बनता है, लेकिन ये वाला खा नहीं बनता है। और ये किसमें आता है? ये हमारे ऊष्म वर्ण में आता है। किसमें आता है? ऊष्म वर्ण में आता है, और इसको एकल वर्ण कहा जाता है, ठीक है। संयुक्त मतलब जो दो वर्णों के योग से बने हो संयुक्त होते हैं, और साथियों एकल जो एक वर्ण से बने हो वो एकल कहलाते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा खा है, ये वाला खा है वो कैसा है? ऊष्म वर्ण के साथ साथ एकल है, तो ये हमारा संयुक्त नहीं है, यही विकल्प हमारा सही हो जाएगा। अगली साथियों, अगली बात आपके लिए, जो हमारे साथी शिक्षक भर्ती परीक्षा शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात, शिक्षक भर्ती परीक्षा या टेट की तैयारी कर रहे हैं और अगर उनको प्रिंटेड नोट्स की आवश्यकता हो तो ये पूरा मटेरियल शुभम सर के द्वारा तैयार किया गया है। और अगर चाहते हैं आप बेस्ट नोट लेना तो आप इनको ऑर्डर कर सकते हैं। ये ऑर्डर अभी छूट में है, थोड़ा दिवाली की वजह से छूट में रखा गया है, तो अगर आप इसको परचेस करेंगे तो आपको इसमें विशेष छूट मिलेगी। अगर इसमें आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इस नंबर eight eight five eight five two five seven five eight पर आप संपर्क करके पूरी की पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास, आशा है आपको बेहतर लगी होगी। इसी के साथ साथ अपनी इस क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं। धन्यवाद।